Chemical reactions and equations class ten की साइंस का ये फर्स्ट चैप्टर है और इस चैप्टर में आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन क्या है। ढेर सारी रिएक्शंस अगर आपको एग्जाम में दी जाती है और आपको आइडेंटिफाई करना है कि उन रिएक्शंस में से कौन से रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन है तो आप कैसे आइडेंटिफाई करो। दूसरा क्वेश्चन हो सकता है कि define what is combination reaction. तो सबसे पहले डेफिनेशन देखते हैं और उसके बाद हम ये समझते हैं कि कैसे ढेर सारी रिएक्शंस में हम आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन से रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। When two are more than two, दो या दो से ज्यादा, दो मिनिमम होना चाहिए, दो होना चाहिए, दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स कंबाइन माने जोड़ना and form single product. Single product ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। जब दो या दो से ज्यादा, तीन चार, ये कंबाइन करें, कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट बनाएं, इज कॉल्ड कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो उसको हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। जब दो या दो से ज्यादा रिएक्टेंट्स कंबाइन करें और सिंगल प्रोडक्ट बनाएं तो हम उसको बोलेंगे कि वो रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मैग्नीशियम है ये, ये ऑक्सीजन है, यहां पे कितने रिएक्टेंट है? दो, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन यहां पे दो ही मैंने लिया। तो दो रिएक्टेंट है, कंबाइन कर रहे हैं, कंबाइन करके एक सिंगल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं। यहां पे ये सिंगल प्रोडक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंगल प्रोडक्ट, प्रोडक्ट क्या होता है? जो एरो के हेड के साइड होता है वो प्रोडक्ट होता है, एरो के टेल के साइड जो होता है वो रिएक्टेंट होता है। यहां पे दो रिएक्टेंट्स कंबाइन कर रहे हैं और एक सिंगल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रहे हैं, तो ये रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। ठीक है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है और जो रिएक्शंस मैं यहां पर लिख रहा हूं वो क्लास टेन की एनसीईआरटी बुक में ऑलरेडी है, तो सारी रिएक्शंस को बहुत ध्यान से देखना है। ठीक, तो आइडेंटिफाई करने का मेथड आप समझ गए कि अगर एक सिंगल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है तो हम बोलते हैं कि वो रिएक्शन कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। दूसरे एग्जांपल को देखते हैं। कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करती है तो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है। अब कार्बन क्या है? कोयला, राइट? या आप ऐसे सोचो लकड़ी, लकड़ी जो होती है उसमें कार्बन ही होता है। अगर उसको हम मैस्टिक से थोड़ी सी हीट देते हैं तो लकड़ी जलनी शुरू हो जाती है, राइट? तो क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है इसमें। तो कार्बन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके कार्बन डाइऑक्साइड एक सिंगल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कर रही है। ये कैल्शियम ऑक्साइड है। कैल्शियम ऑक्साइड को बच्चों हम बोलते हैं क्विक लाइम, बगैर बुझा हुआ चूना। उस पर अगर वाटर मिलाते हैं ना तो हमको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिलता है, जिसको हम बोलते हैं स्लेक्ड लाइम, बुझा हुआ चूना। यानी बगैर बुझे हुए चूने पे पानी मिला दें तो बुझ जाएगा और बन जाएगा कैल्शियम हाइड्रोक्साइड।
यहाँ पे सिंगल प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है तो ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन इसी तरह से हाइड्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रही है सिंगल प्रोडक्ट यहाँ पे बताओ कितने प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है? एक ना? तो ये भी कॉम्बिनेशन रिएक्शन यहाँ पे देखो, एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पर एक। तो जब सिंगल प्रोडक्ट बने तो ऐसी रिएक्शन को हम कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं। I hope you have understood how to identify that the given equation or reaction is a combination reaction. Simple, आपको प्रोडक्ट के साइड जाना है, यानी जहाँ पे एरो लगी है उसके हेड के साइड जाना और देखना है कि वहाँ पे कितने प्रोडक्ट बन रहे हैं। अगर एक बनेगा तो आप बोल देना वो कॉम्बिनेशन रिएक्शन। कॉम्बिनेशन रिएक्शन के लिए एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है वो एक्सोथर्मिक होती है। एक्स माने बाहर, थर्म माने हीट। जब ये रिएक्शन होगी तो उसके आसपास की जो सराउंडिंग होगी वो गर्म हो जाएगी, तो हम इसको बोलते हैं एक्सोथर्मिक, यानी ऐसे रिएक्शन जिसमें हीट निकलती है, जितनी हमने हीट दी ना उससे ज्यादा हीट निकलती है, तो उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन, एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं, राइट। जैसे मैग्नीशियम रिबन आप जानते हो, मैग्नीशियम रिबन को लो तो ऑक्सीजन थोड़ा सा उस पे मैस्टिक लगाओ तो मैग्नीशियम रिबन जब जलता है ना तो लाइट और हीट निकलती है, यानी हीट निकल रही है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अब कोयले को ले लो और ऑक्सीजन से बर्न करो, मैस्टिक थोड़ा लगाओ, उसके बाद कोयला कैसे हीट और लाइट देने लगता है, राइट। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है वो जनरली एक्सोथर्मिक होती है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्लास टेन के स्टैंडर्ड में, आपको ये समझना है कि अगर कॉम्बिनेशन रिएक्शन है तो आप ये बोल दोगे ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन, यानी जितनी हम हीट देंगे ना उससे ज्यादा हीट निकलती है। तो क्लास टेन में ये बात अगर आपके दिमाग में, ये ट्रिक आपके दिमाग में बैठ गई कि जो कॉम्बिनेशन रिएक्शन होती है वो एक्सोथर्मिक होती है, तो आप क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर लोगे, राइट। एक रिएक्शन दी गई है, आपने देखा कि ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है क्योंकि इसमें सिंगल प्रोडक्ट बन रहा है, राइट। और आपसे ये भी पूछा गया क्या ये एक्सोथर्मिक है, तो आप बोल देना एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, सही है। अच्छा, इसका एक बड़ा अच्छा सा एग्जांपल बताता हूं। आपने चूने से घर की पुताई की हो, व्हाइट वॉशिंग की होगी, कैल्शियम ऑक्साइड पे जब वाटर आप मिलाते हैं, जिस बर्तन कैल्शियम ऑक्साइड लाओ और इस पे पानी मिलाओ, तो जिस बर्तन में रिएक्शन होगी, यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जहाँ पे बनेगा, स्लेक लाइम या बगैर बुझा हुआ चूना जहाँ बनेगा, तो आप देखो बर्तन गर्म हो जाता है, तो इसका मतलब हीट निकल रही है, हीट निकल रही है तो एक्सोथर्मिक हुआ। इसी तरह से लकड़ी पे ऑक्सीजन गैस की रिएक्शन होती है तो लकड़ी जलती हो तो हमको दिखती है। मैग्नीशियम रिबन जब डार्जिलिंग फ्लेम के साथ चलता है। इसका मतलब ये जितनी रिएक्शंस यहाँ पर लिखी हुई है सारी की सारी रिएक्शन एक्सोथर्मिक रिएक्शंस है। तो पहचानने का तरीका, प्रोडक्ट के साथ सिंगल प्रोडक्ट बनेगा तो combination reaction, combination reaction exothermic reaction होती है। ठीक है, I hope now you are able to define what is combination reaction, how to identify a combination reaction. और तीसरी चीज आपने इंपॉर्टेंट सीखी कि combination reaction exothermic reaction generally होती है। ठीक है, तो चलो इस क्लास के लिए इतना ही। Thanks for watching this video.